क्या आपको gadar 2 के सीक्रेट्स और रिकॉर्ड्स पता हैं? मैं लेके आई हूँ इस मूवी के ऐसे पांच रिकॉर्ड जिन्होंने indian सिनेमा के सारे रिकॉर्ड्स तोड़ डाले। तो चलिए जानते हैं। ये पहली ऐसी मूवी है जिसने रिलीज़ होने के बाद अब तक हर दिन 30 करोड़ से ज़्यादा कमाई की है। पहले दिन 40 करोड़, इक्यावन करोड़, 38 करोड़, 55 करोड़ और 32 करोड़। दूसरा रिकॉर्ड है इस मूवी में जिस चाइल्ड एक्टर ने गदर फर्स्ट में रोल किया था उसी ने gadar 2 में अडल्ट एक्टर रोल किया है और इस एक्टर का नाम utkarshsharma है। तीसरा रिकॉर्ड खुद sunnydeol का है। उनकी उम्र अभी छियासठ साल है और वो पहले ऐसे एक्टर हैं जिन्होंने इस उम्र में लीड रोल प्ले कर 100 करोड़ से ज़्यादा का कलेक्शन किया है। चौथा रिकॉर्ड भी sunnydeol का ही है कि उनके पूरे करियर में एक यही मूवी गदर फर्स्ट और gadar 2 ऐसी मूवी है जो हाईएस्ट ग्रॉसिंग मूवी बनी है। पांचवा रिकॉर्ड है कि gadar 2, ओ एम जी 2 और जेलर तीनों एक ही डेट को रिलीज़ हुई थी और उस वीकेंड छुट्टियों का समय था, इसलिए थिएटर में जाने वालों की संख्या 2 करोड़ से भी ऊपर की थी और इन तीनों मूवियों में सबसे ज़्यादा 60% कलेक्शन gadar 2 movie का रहा है। इतना ही नहीं, इस मूवी ने अब तक मंडे के कलेक्शन का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया जो कि 38 करोड़ है। अब इस मूवी का एक सीक्रेट बताती हूँ, हो सकता है कईयों को पता भी हो। क्या आपको पता है कि इस मूवी में नाना पाटेकर जी ने भी काम किया है? अब आप सोच रहे होंगे कि वो तो कहीं दिखे नहीं। जी हाँ दोस्तों, वो थे, लेकिन फिजिकली नहीं, अपनी आवाज़ के साथ। मतलब जहाँ गदर 1 की स्टार्टिंग का नरेशन ओमपुरी साहब ने किया था, तो वहीं नाना पाटेकर जी ने gadar 2 और 1 को दोनों को मिला करके शुरुआत में उसकी नरेशन की है। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो? ऐसे ही वीडियो पाने के लिए चैनल को फ़ौरन सब्सक्राइब कर ले। अब मैं मिलूंगी आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।